Priti की रसोई में आज हम बनाएंगे हल्का फुल्का और बहुत ही जल्दी बनने वाला curd rice, और ये खाने में बहुत मज़ेदार लगता है। अगर एक बार आपने बना लिया तो आप इसको बार बार बनाना चाहेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम डेढ़ कप चावल लेंगे। ये हमारा गोविंद भोग चावल है। आप कोई भी चावल ले सकते हैं, नॉर्मल जो घर में खाते हैं या फिर जो भी आप यूज करना चाहते हैं ले सकते हैं। तो ये हमने डेढ़ कप ले लिया है। अब हम इसको धोएंगे दो तीन पानी अच्छे से। तो इसको हाथों से मसल मसल के धो लेंगे ताकि सारा इसमें जो भी डस्ट हो अच्छे से निकल जाए। तो देखिए हमने धो लिया। अब हम इसको कुकर में डाल देंगे और इसमें हम डेढ़ कप चावल लिए हैं तो ढाई कप पानी डालेंगे। ढाई कप पानी एकदम परफेक्ट होगा इसके लिए। अब हम इसमें एक चम्मच देसी घी डालेंगे, घर का शुद्ध देसी घी डाल देंगे ताकि खुशबू और टेस्ट दोनों बढ़े। और आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा, अगर नमक चावल में खाते हैं तो थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं और दो तीन बूंद नींबू का जूस डाल सकते हैं। ढक्कन को बंद करेंगे और गैस पे रख देंगे। इसमें एक सीटी आने देंगे। तो देखिए ये हमारा एक सीटी आ चुका है। गैस को बंद करेंगे और प्रेशर को निकलने देते हैं। तो देखिए प्रेशर निकल चुका है। ढक्कन को खोलेंगे और कुकर में से चावल निकाल लेंगे एक बर्तन में। तो देखिए हम मिट्टी के बर्तन में निकालेंगे। इसमें बनाइए तो थोड़ा सोंधा सोंधा अच्छा लगता है। तो देखिए हमने थोड़ा सा बचा लिया है, जैसे डेढ़ कप हमारा चावल था तो एक कप के करीब हमने लिया है। और इसको हम साइड करेंगे। अब हम एक बर्तन लेंगे और उसमें हम डालेंगे डेढ़ कप दही। दही आप बढ़ा भी सकते हैं, दो कप भी ले सकते हैं। मैंने डेढ़ कप लिया है, उसके लिए डेढ़ कप काफ़ी है। तो अब हम इसको फेंट लेंगे। तो आधे एक मिनट के लिए हम इसको फेंट लेंगे ताकि हमारी दही एकदम स्मूथ हो जाए, इसमें गुठली ना रहे। तो देखिए हमने दही को फेंट लिया है। अब हम ये दही को चावल में डाल देंगे और उसके बाद हम चलते हैं तड़का लगाने, एक अच्छा सा तड़का। तो गैस पे हम तड़का पैन रखेंगे और इसमें हम दो चम्मच घी डालेंगे। अगर आप मेल्ट घी ले रहे हैं तो तीन चम्मच डालें। इसको थोड़ा सा गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप मूंगफली दाना डाल देंगे और इसको थोड़ा चलाते हुए एक दो मिनट के लिए भून लेंगे। तो देखिए ये हमारी मूंगफली भून चुकी है। अब हम इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे और आधा चम्मच राई डालेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक इंच अदरक है, इसको हमने एकदम बारीक बारीक काट लिया था, डाल देंगे। और ये दो हरी मिर्च है और उसके बाद एक चम्मच चना दाल, एक चम्मच उड़द दाल और ये दस से बारह काजू है, इसको हमने बीच से खोल लिया है, डाल देंगे। और दो सूखी लाल मिर्च डालेंगे तोड़ के और इसको भी थोड़ा सा चला लेंगे बढ़िया से। और इसको एकदम लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हम इसको भून लेंगे। लो फ्लेम पे भूने, नहीं तो ये जल जाएगा। तो ये देखिए ये हमारा एक मिनट हो चुका है भूनते हुए। और ये दस से बारह कड़ी पत्ता डाल देंगे और फिर वापस चलाएंगे तीस सेकंड के लिए।
और अब हम गैस को बंद करेंगे और ये गर्मा गर्म तड़का curd rice में डाल देंगे। और उसके बाद हम थोड़ा सा फ्रेश पुदीने के पत्ती डालेंगे। ये भी बारह से चौदह पत्ती है, ये ऐसे हाथों से ही तोड़ के डाल देंगे। और इसमें पुदीना जरूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा फ्रेशनेस आता है और स्वाद भी बढ़ाता है। और उसके बाद हम डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक। तो इन सबको अच्छे से हम मिला लेंगे। तो लीजिए, ये हमारा बहुत ही टेस्टी और मस्त curd rice बनके तैयार है। और कभी-कभी मन करता है ना कि कुछ हल्का फुल्का खाने का और जल्दी भी बन जाए, या फिर आपका पेट अपसेट हो तो उसमें भी ये बना के खाइए, पेट को बहुत राहत मिलेगा। ये curd rice आपको बहुत ही ताजगी और ठंडक पहुंचाएगी और ये बनाना बहुत आसान है, सब कुछ घर में ही मिल जाता है। तो आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें, हमें पूरी उम्मीद है कि आपको ये बहुत पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो please like, share, subscribe and follow करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको नई नई रेसिपीज की जानकारी तुरंत मिले। अच्छा खाएं, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।